Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है उन सभी एस्पायरेंट के लिए जिनका बहुत माइनर से मार्क्स कम रहने की वजह से ग्रुप डी में सिलेक्शन नहीं हुआ है, और अक्सर जो लोग यहाँ पे ग्रुप डी में वेटिंग की डिमांड करते हैं तो उनके लिए यहाँ पर एक बड़ी खबर है। ग्रुप डी में जो वेटिंग का काम है वो बेसिकली चल चुका है और डायरेक्टली वेटिंग ना कह के स्टूडेंट को जो है सेकंड डीवी थर्ड डीवी करके बुलाया जा रहा है। और क्या है पूरा अपडेट ये मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो railway की तरफ से एक और अच्छी खबर आप लोग कह सकते हैं कि आई है और काफ़ी छात्रों की यहाँ पे किस्मत खुलने वाली है। तो चलिए देखते हैं कि क्या है पूरा अपडेट। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो railway की पल पल की ऑथेंटिक अपडेट्स पाने के लिए, साथ ही अपकमिंग वैकेंसी की स्ट्रेटेजीज और बुक्स वगैरह की जो गाइडेंस सीरीज़ हमारी चलने वाली है उसको देखने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सबसे पहले तो मैं आपको एक पेपर कटिंग यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। बेसिकली आर्टिकल अभी दो तीन दिन पुराना ही है और इस आर्टिकल को पब्लिश किया है अजमेर की तरफ से एक न्यूज़पेपर ने। कई अभ्यर्थी नहीं कर रहे नौकरी ज्वाइन, railway की ग्रुप डी भर्ती, रेल प्रशासन ने दिया अंतिम अवसर। पहले इसको एक बार पढ़ेंगे, फिर आपको ऑफिशियल नोटिस पे भी लेके चलूंगा। दो अलग अलग जोन के ऑफिशियल नोटिस हैं, वो भी आपको दिखाऊंगा। बोला गया कि railway में ग्रुप डी की नौकरी मिलने के बाद भी कई अभ्यर्थी ज्वाइनिंग नहीं दे रहे हैं। ऐसे में railway की ओर से उन्हें अंतिम अवसर प्रदान किया गया है। इसके बाद भी ज्वाइनिंग नहीं करने वाले अभ्यर्थियों की नियुक्ति के निरस्त करते हुए पैनल में शामिल अभ्यर्थियों को अवसर प्रदान किया जाएगा। railway की ओर से ग्रुप डी में भर्ती की प्रक्रिया को पूरा करते हुए सफल रहे अभ्यर्थियों का पैनल जारी किया गया था। इस पैनल में शामिल रहे अभ्यर्थियों में ज्वाइनिंग से पहले तक की प्रक्रिया को पूरा करते हुए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल इत्यादि करा लिए थे। इसके बाद उन्हें ज्वाइनिंग लेटर जारी किया गया था, लेकिन अभी तक कई अभ्यर्थियों ने अपनी ज्वाइनिंग नहीं दी है। ऐसे में railway की ओर से तीसरा और अंतिम अवसर प्रदान करते हुए अभ्यर्थियों को ईमेल के माध्यम से तुरंत उपस्थित दर्ज कराने के निर्देश जारी किए जा रहे हैं। railway ने स्पष्ट किया है कि कई अभ्यर्थी पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अथवा मेडिकल के लिए निर्धारित तिथियों पर उपस्थित नहीं हुए थे। ऐसे में उनकी पात्रता निरस्त कर दी गई थी, लेकिन कई अभ्यर्थी मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के बाद भी ज्वाइनिंग नहीं दे रहे हैं। ऐसे में उन्हें अंतिम अवसर प्रदान किया जा रहा है। इस बार भी निर्धारित तिथि पर उपस्थिति दर्ज नहीं कराने वाले अभ्यर्थियों की पात्रता समाप्त कर पैनल में शामिल अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग दी जाएगी। इसके बाद पूर्व में चयनित अभ्यर्थियों की पात्रता पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। देखो, यहाँ पर जयपुर की तरफ से ये हालांकि आर्टिकल है, लेकिन सभी जोन में ये हालत देखने को मिल रही है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो या तो डीवी मेडिकल के लिए नहीं जा रहे हैं, या फिर कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो डीवी मेडिकल के लिए जा तो रहे हैं, फाइनल पैनल में उनका नाम भी आ रहा है, लेकिन वो ज्वाइनिंग के लिए नहीं जा रहे हैं। अब इसके पीछे कोई बड़ा रीज़न नहीं है, एक सिंपल सा रीज़न है, एक स्टूडेंट की जॉब अगर कहीं बेहतर जगह लग जाएगी तो वो ग्रुप डी में ज्वाइन नहीं करेगा, तो ये एक रीज़न है। अब इसका फायदा मिलता है उन स्टूडेंट को जिनके मार्क्स यहाँ पे बाउंड्री यहाँ पे कम थे, मतलब कि पॉइंट्स में जो रह गए थे, सिलेक्शन से चूक गए थे पीईटी के बाद, उनको यहाँ पे फायदा मिलता है। और उसी के रिगार्डिंग एक ऑफिशियल नोटिस यहाँ पर जो जयपुर की तरफ से है वो जारी हुआ है चौदह आठ दो हज़ार तेईस को। ठीक है, तो ये नोटिस क्या कहता है चलिए आपको बताता हूँ।
इस नोटिस में यहाँ पे देखो क्या बोला गया विषय में, आ, पे मैट्रिक लेवल वन की विभिन्न कोटियों में नॉन टर्न अप रहे उम्मीदवारों की एवज में रिप्लेसमेंट पैनल मांगने के क्रम में। अब यहाँ पे क्या हुआ है जयपुर की तरफ से ही, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट नहीं जा रहे हैं ज्वाइनिंग के लिए डीवी मेडिकल कराने के बाद भी, तो रिप्लेसमेंट पैनल जारी करने के लिए यहाँ पे लेटर जारी हुआ। अब ये रिप्लेसमेंट पैनल क्या होता है ये भी थोड़ा सा समझ लो। देखो रिप्लेसमेंट का मतलब क्या होता है, रिप्लेस करना, एक की जगह दूसरे को दे देना, ये रिप्लेसमेंट होता है। जब कोई स्टूडेंट डीवी मेडिकल कराने के बाद भी, देखो मान लो कि आपने डीवी मेडिकल करा लिया, आपका पैनल में नाम आ गया, तो आपकी एक सीट वहां पर निर्धारित हो जाती है, लेकिन अगर आप ज्वाइन नहीं करते हैं तो फिर आपको रिप्लेस किया जाता है किसी दूसरे से, उसी को बोलते हैं रिप्लेसमेंट पैनल। ये सभी जोन में आएगा, धीरे धीरे चलते रहते हैं, एक साल के अंदर रिप्लेसमेंट पैनल आते हैं, ठीक है। तो अब रिप्लेसमेंट पैनल के द्वारा उन सीटों को भरा जाएगा, उसी के रिगार्डिंग ये नोटिस यहाँ पे जारी हुआ है। आगे एक बार इसको पढ़ लेते हैं। आपके उपरोक्त संदर्भित पत्र दिनांक चौदह आठ दो हज़ार तेईस के द्वारा पे मैट्रिक लेवल वन की विभिन्न कोटियों में नॉन टर्नअप रहे उम्मीदवार के एवज में रिप्लेसमेंट पैनल की मांग के क्रम में चाही गई सूचना निम्न प्रारूप में भरकर भिजवाई जा रही है। यहाँ पे बेसिकली पूछा जा रहा है कि किस किस पोस्ट के लिए रिप्लेसमेंट पैनल की आवश्यकता है, ये डिवीजन से पूछा जा रहा है। शेष कोटियों में नॉन टर्नअप के उम्मीदवार द्वितीय व अंतिम स्मरण पत्र दिया गया, जिसकी अवधि दिनांक इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस तक पूर्ण होगी। उपरोक्त दिनांक पश्चात आपको वस्तु स्थिति अवगत करा दिया जाएगा। यानी कि जो स्टूडेंट यहाँ पर बार बार बुलाने के बाद भी नहीं गए, उनके रिगार्डिंग रिप्लेसमेंट पैनल जो है वो जारी करने के रिगार्डिंग पूछा गया है। तो यहाँ पे तीन पोस्ट इन्होंने पूछी है, ट्रैकमैन, हॉस्पिटल असिस्टेंट और सहायक टेली, यहाँ पर ये लिखा हुआ है, हेल्पर ये ग्रुप डी की जो पोस्ट होती है। तो इन्होंने बोला है ट्रैकमैन के लिए यहाँ पर रिप्लेसमेंट पैनल की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि देखो ट्रैकमैन की आवश्यकता सबसे ज़्यादा railway में होती है, तो इनकी कोई भी सीट खाली railway रखने की कोशिश नहीं करता है। जितनी भी ट्रैकमैन की पोस्ट खाली है और ज़्यादा पोस्ट जो खाली होती है वो ट्रैकमैन की ही होती है। बहुत सारे स्टूडेंट ज्वाइन करने के बाद छोड़ देते हैं, उनको उनका जो सीट बचती है वो भी रिप्लेसमेंट पैनल के द्वारा ही भरी जाती है। बाकी हॉस्पिटल असिस्टेंट के लिए इन्होंने मना कर दिया कि हॉस्पिटल असिस्टेंट के लिए हमें रिप्लेसमेंट पैनल नहीं चाहिए, क्योंकि हॉस्पिटल असिस्टेंट को आपको पता है कि ज़्यादा आवश्यकता नहीं है और आपका जो आउटसोर्सिंग वगैरह है उसके जरिए यहाँ पे काम ये लोग करा लेते हैं। बाकी जो आपका हेल्पर की एक और ये पोस्ट है, इसमें भी इन्होंने बोला कि रिप्लेसमेंट पैनल की आवश्यकता है। तो यहाँ पे अब रिप्लेसमेंट पैनल सभी जोन से आएंगे, तो ये अच्छी खबर है उन स्टूडेंट के लिए जो बाउंड्री मार्क्स पर हैं, उनको यहाँ पर चांस मिल सकता है, रिप्लेसमेंट पैनल में उनको जगह मिल सकती है। अब चलिए बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। अगला जो अपडेट है हमारा वो साउथ ईस्टर्न railway और रांची की तरफ से है। और यहाँ पर बेसिकली क्या है कि सेकंड डीवी की एक लिस्ट आई थी, मतलब सेकंड डीवी के लिए टोटल 177 लोगों को कॉल किया गया था, जिनमें से आ, स्टूडेंट जो सेलेक्ट हुए उनका फाइनल पैनल यानी कि पैनल नंबर पाँच यहाँ से जारी हो चुका है। तो देखो जैसा कि मैंने अक्सर आपको बोला है कि जब कोई सीट खाली बचती है वो सेकंड डीवी थर्ड डीवी के द्वारा भरी जाएगी, तो यहाँ पर भी ऐसा ही देखने को मिला है। सेकंड डीवी के लिए एक सौ सतहत्तर जो कैंडिडेट बुलाए गए थे उनमें से आप कह सकते हैं एक सौ छिहत्तर का पैनल यहाँ पे जारी हुआ है और ये पैनल यहाँ पे इन्होंने दे दिया है। सोलह आठ दो हज़ार तेईस में ये पैनल आया एक सौ छिहत्तर कैंडिडेट का। हो सकता है कि इसमें कुछ पुराने कैंडिडेट भी शामिल किए गए हों, लेकिन अच्छी खबर यह है कि सेकंड डीवी वाले स्टूडेंट का भी पैनल जारी हो चुका है। अगर इस जोन की बात करें टोटल पांच पैनल यहाँ से आ चुके हैं। दो चालीस के करीब अब यहाँ पे सीट्स बचती हैं। अब उसमें नेक्स्ट पैनल कब आता है ये देखने वाली बात होगी, लेकिन थोड़ा सा अच्छी खबर उनके लिए है जो वेटिंग की हमेशा मांग करते हैं। तो वेटिंग इस तरह से इनडायरेक्टली भी काम करता है, रिप्लेसमेंट पैनल के द्वारा काम करता है, सेकंड डीवी थर्ड डीवी के द्वारा काम करता है। तो डायरेक्टली वेटिंग खत्म होने से हालांकि थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती जरूर है, लेकिन फिर भी ये है कि कुछ स्टूडेंट को यहाँ पे राहत जरूर मिलेगी जिनका वेटिंग यानी कि रिप्लेसमेंट पैनल और सेकंड डीवी थर्ड डीवी के द्वारा ज्वाइनिंग होती रहेगी। बाकी कोई भी अपडेट आएगा आपको सबसे पहले सूचित करूंगा। साथ ही आपको फिर से बता दूं, ALP technician, JE, train manager की जो आने वाली वैकेंसी है ओपन मार्केट की, उसके रिगार्डिंग हम एक बेस्ट कंटेंट तैयार कर रहे हैं जिसमें हम आपको पूरा गाइडेंस देंगे। एक एक टॉपिक आपको क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कहाँ से सवाल आते हैं, कौन सी बुक से आते हैं, कौन से चैनल से आपको पढ़ाई करनी है, कौन से पेड कोर्सेज अच्छे हैं, बिल्कुल न्यूट्रल होकर आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, क्योंकि मेरा खुद का कोई कोर्स नहीं है, इसलिए मैं अपना कोर्स यहाँ पे प्रमोट नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ आपको सच्चाई बताऊंगा। तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, आने वाली वीडियोज़ आपको देखने को मिल जाएगी।